Hello students, welcome to Get Set Learn Academy once again. तो इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस को Discriminant के फॉर्मूला से, ठीक है ना। अभी तक हम लोग एक एक्सरसाइज 5A और 5B बना चुके हैं। अगर आप वीडियो नहीं देखें तो जाकर देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक भी डाल देंगे, ठीक है। तो 5A और 5B quadratic equation chapter का Chapter 5 जो है आप लोग का, ठीक है, उसको हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। एक एक क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व किया गया, उसको जाकर आप देखिए, आपको लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग Discriminant होगा सॉल्व करेंगे, जो कि एक्सरसाइज 5C से रिलेटेड है, ठीक है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं, पहले समझ लेते हैं, कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, उसके बाद फिर सॉल्व करेंगे। तो Discriminant में क्या होता है, जब कोई भी quadratic equations को ना हम लोग ऐसे मतलब मिडिल टर्म स्प्लिटिंग के मिडिल टर्म स्प्लिटिंग के थ्रू अगर नहीं तोड़ पाते हैं ना, तब हम लोग क्या करते हैं, ये Discriminant का फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं, ताकि हमको कम से कम दो ठो रूट मिल जाए, दो रूट, दो वैल्यूज मिल जाए, ठीक है। तो इक्वेशन तो हमारा यही होता है, quadratic equation का format a is not equal to zero, a x square plus b x plus c equal to. तो हम लोग का डी का फॉर्मूला हो जाता है d is equal to b square minus four a c, ठीक है, d equal to b square minus four a c. तो रूट्स क्या बनता है हमारा, माइनस बी प्लस माइनस दो रूट बनेगा, b square minus four a c root under में और बाई टू ए। तो अगर एक अलग निकालना चाहिए, इसको अलग निकालना चाहें तो अल्फा अगर नाम देते हैं तो alpha minus b plus root d by two a हो जाएगा और beta equal to minus b minus root d by two a हो जाएगा, जहां डी is equal to क्या जाएगा मेरा, ये वैल्यू जाएगा। क्लियर है? कुछ नहीं, छोटा सा कॉन्सेप्ट है बट कैलकुलेशंस है, कैलकुलेशंस आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और जल्दी जल्दी कैलकुलेट भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो आते हैं एक्सरसाइज 5C में, जिसमें पहला नंबर क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। यहाँ क्वेश्चन दिया हुआ है x square minus three x plus two is equal to zero और हम लोग इसको सॉल्व करेंगे Discriminant का फॉर्मूला से, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, देखिए हम पहला क्वेश्चन को एकदम डिटेल में बना देते हैं, उसके बाद थोड़ा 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 स्किप करेंगे। क्यों? क्योंकि बार बार लिखना वो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, आप लोग भी नहीं लिखोगे कॉपी में, हमको पता है, ठीक है। तो चलिए, तो पहला में क्या होता है, अगर हम इसको कंपेयर करते हैं, अगर हम कंपेयर करते हैं a x square plus b x और प्लस सी से इज इक्वल टू जीरो से, तो हमारा ए is equal to कितना निकलेगा, देखिए ए इज इक्वल टू निकलेगा हमारा one, b is equal to निकलेगा माइनस थ्री और सी इज इक्वल टू निकलेगा टू, बोले तो प्लस टू। अब इसके थ्रू हम लोग को डी का वैल्यू फाइंड करना है, तो डी का वैल्यू कितना हो जाएगा, d is equal to b square minus four a c. तो minus four a b square minus four a c, तो बी का वैल्यू माइनस थ्री का स्क्वायर, ठीक है, माइनस फोर और इंटू ए का वैल्यू वन और सी का वैल्यू टू, तो ये कितना वैल्यू आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और minus eight that is equal to one. तो डी का वैल्यू हमारा कितना आ गया, वन। तो हमारा दो रूट निकलता है, एक अल्फा निकलता है और एक बीटा निकलता है। तो अल्फा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस बी, फॉर्मूला भी लिख देते हैं, minus b और प्लस प्लस माइनस में चलता है ना, तो एक प्लस में रहता है और एक माइनस में रहता है, तो प्लस लिख देते हैं, प्लस रूट अंडर डी और बाई टू ए, और इसमें कितना वैल्यू आ जाएगा, माइनस बी है तो माइनस और माइनस थ्री हो गया, और प्लस डी का वैल्यू तो वन है तो रूट वन लगाएंगे और by two into a that is two, और ए का वैल्यू भी मेरा वन है, तो वैल्यू क्या निकलेगा, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा प्लस वन, ये हो जाएगा टू, यानी कि four by two that is equal to two, ये हो गया हमारा। और एक बीटा अगर निकलेगा तो इसमें फार्मूला हम लोग क्या अप्लाई करेंगे, minus b minus root under d by two a, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, माइनस माइनस थ्री, यहाँ सिर्फ माइनस हो जाएगा, रूट वन और बाई टू, तो यहाँ वैल्यू आएगा three minus one by two, और ये हो जाएगा हमारा two by two which is equal to two, sorry one, हम टू लिख दिए, इक्वल टू वन। तो हमारा रूट्स क्या क्या निकल गया, टू और one, not and one, two और वन। तो ये ऑप्शन में आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए देता है, ठीक है, देख लीजिएगा बुक में एंड भी लिखा हुआ रहेगा और और भी लिखा हुआ रहेगा, जैसे टू एंड वन भी लिखा हुआ है आपका फर्स्ट ऑप्शन में, और सेकंड ऑप्शन में टू और वन लिखा हुआ है। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, आपका ऑप्शन सही होगा two number, option two is right, ठीक है। ऐसा नहीं कि वन में टू और वन, टू एंड वन आ रहा है, चलो फर्स्ट नंबर सही है मार देंगे, ऐसा नहीं करना है। और वाला ही हमेशा आंसर सही होता है, रूट्स जो है ना और में निकलता है। अब देखिए इस क्वेश्चंस को हम डिटेल में बना दिया, अब ऐसे ही क्वेश्चंस को बनाएंगे बट थोड़ा थोड़ा क्या होगा, ये ए बी सी नहीं लिखेंगे, चाहे बार बार फार्मूला नहीं लिखेंगे, ठीक है। आप लोग लिखिएगा, आप लोग को प्रैक्टिस करना होता है तो आप लोग को फार्मूला याद हो जाएगा। चलिए आते हैं बी में। अब बी में है x square minus four x minus five is equal to zero, तो डायरेक्ट हम डी निकालते हैं। तो डी इज इक्वल टू क्या हो जाता है, b square minus four a c. तो बी स्क्वायर हो गया कितना, माइनस फोर है, तो माइनस फोर का स्क्वायर और माइनस फोर और इंटू वन और इंटू माइनस फाइव, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन माइनस माइनस प्लस और ये हो जाएगा twenty, that is equal to thirty six, बीस दस तीस और छः छत्तीस, हाँ डी इज इक्वल टू कितना हो गया, थर्टी सिक्स हो गया। अब हम लोग अल्फा और बीटा फाइंड करेंगे, तो अल्फा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस बी और प्लस रूट अंडर डी और बाई टू ए। तो माइनस बी हमारा कितना हो जाएगा, माइनस और बी का वैल्यू माइनस चार है, प्लस रूट अंडर डी लिखेंगे तो रूट थर्टी सिक्स लिखेंगे और बाई टू इंटू वन यानी कि टू, ये सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा फोर और प्लस थर्टी सिक्स का वैल्यू होता है सिक्स, तो four plus six by two, छः चार दस, ten by two that is equal to five, ये हो गया। और अगर बीटा निकालते हैं यानी कि दूसरा रूट निकालते हैं तो सेम ही कंडीशन जाएगा, बस यहाँ क्या हो जाएगा minus minus four minus root thirty six और by two which is equal to यहाँ हो जाएगा फोर माइनस सिक्स और बाई टू, ये हो जाएगा minus two by two which is equal to minus one. तो हमारा ऑप्शन क्या आ जाएगा, फाइव और माइनस वन, फाइव और माइनस वन यानी कि ऑप्शन नंबर आपका वन में दिया हुआ है, फाइव और माइनस वन। अब फाइव को फाइव पॉइंट जीरो जीरो तो लिख ही सकते हैं, माइनस वन को माइनस वन पॉइंट जीरो जीरो तो लिख ही सकते हैं, तो आप ऑप्शन मिला लीजिएगा। इतना तो आप लोग को डेसिमल प्लेसेस के बारे में जानकारी होगा ही।
चलिए क्वेश्चन नंबर सी यानी कि वन का सी हम लोग देखते हैं, x square minus eight x minus nine है, तो डी निकाल लेते हैं। तो डी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, B square minus four A C, तो माइनस एट का स्क्वायर माइनस फोर और इंटू वन और इंटू माइनस नाइन, ये कितना हो जाएगा sixty four minus minus plus nine four जा थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा हमारा हंड्रेड हो गया। अब हम लोग को निकालना है रूट्स, तो अगर रूट्स एक्स बोल देते हैं, पूरा निकाल रहे हैं, तो कौन कौन सा वैल्यू निकलता है, माइनस माइनस एट और प्लस माइनस रहेगा रूट हंड्रेड हंड्रेड और बाई कितना टू इंटू ए यानी कि टू, यानी टू इंटू वन ही रहेगा क्योंकि एक्स का वैल्यू कितना है वन है। अब यहाँ से दो रूट निकल जाएगा, तो मेरा रूट निकल के आ जाता है कितना, यहाँ पर पहला रूट आएगा यानी कि अल्फा इज इक्वल टू आएगा एट और प्लस रूट हंड्रेड का वैल्यू टेन और बाई टू यानी कि दस आठ अट्ठारह बाई दो, टू नाइन जा एटीन यानी कि हमारा नाइन, और बीटा इज इक्वल टू कितना आएगा आठ और माइनस दस बाई दो। ये भी आसान तरीका हो गया ना, थोड़ा जल्दी बन जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा कितना भाई, आठ माइनस दस दैट इज़ माइनस टू और by two which is equal to minus one. तो हमारा आंसर कौन कौन सा हो गया, नौ नाइन और माइनस वन। ठीक है, चलिए डी में आते हैं, x square minus two x minus three, इसको भी सॉल्व करते हैं। डी इज इक्वल टू कितना है, minus sorry b square minus four a c, b square minus four a c, तो बी का वैल्यू माइनस टू का स्क्वायर माइनस फोर और इंटू ए का वैल्यू वन और सी का वैल्यू कितना माइनस थ्री। जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फोर और minus minus plus four three जा ट्वेल्व, बारह चार सोलह हो गया। अब हम लोग निकालेंगे एक्स यानी कि रूट्स जिसको बोलते हैं, एक्स बोलो चाहे रूट्स बोलो बात एक ही चीज़ है। ठीक है, रूट्स हम यहाँ लिख देते हैं। रूट्स अगर निकालते हैं तो कौन सा प्लस माइनस वाला पूरा लिखेंगे, तो फॉर्मूला होता है माइनस बी और plus minus root under d और बाई टू ए। तो इससे हम लोग क्या बना सकते हैं, माइनस बी, बी का वैल्यू है माइनस फिर माइनस टू, फिर plus minus root under d root sixteen और बाई टू इंटू वन ही टू ही रह जाएगा। तो हमारा अल्फा क्या निकला, एक निकल गया हमारा टू माइनस माइनस प्लस, देखो देखो माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस हो जाता है, तो ये टू हो गया, एक प्लस के साथ जाएगा तो यहाँ चार का वैल्यू आ जाएगा, रूट सिक्सटीन का वैल्यू चार और बाई दो, तो चार और दो छः और बाई दो कितना हो गया थ्री, और एक अगर बीटा निकालते हैं तो हो जाएगा टू और minus four by two which is equal to minus two by two यानी कि माइनस वन। तो हमारा कौन सा आंसर हो गया थ्री और माइनस वन। आपको जो भी दिख रहा होगा वो आप टिक कर लीजिएगा, थ्री और minus one, not three and minus one, कभी भी एंड नहीं लगाना है। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट में, ई नंबर। ई में क्या है, x square minus six x minus six. तो पहले डी निकाल लेते हैं, d is equal to b square minus four a c, तो माइनस सिक्स का square minus four into one और इंटू माइनस सिक्सटी, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स और माइनस सोलह चौके चौंसठ, प्लस में हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, तो ये हो गया हंड्रेड। तो हमारा रूट्स क्या निकलेगा, रूट्स बोले तो वैल्यू Minus b plus minus root under d और बाई टू ए। तो माइनस बी कितना हो जाएगा, minus minus six plus minus root under hundred और बाई टू ए यानी कि टू इंटू वन टू। तो अल्फा क्या निकला हमारा सिक्स और प्लस रूट हंड्रेड का वैल्यू टेन और बाई टू, ये होगा सिक्सटीन बाई टू यानी कि एट। और बीटा कितना हो गया, बीटा इज इक्वल टू हो जाएगा सिक्स माइनस टेन और बाई टू यानी कि माइनस फोर बाई टू यानी कि माइनस टू। आंसर कौन सा हो गया, एट और माइनस टू, एट और माइनस टू। ये कौन सा ऑप्शन है आप लोगों का, एट और माइनस टू, एट और minus two, that is option number one, option number one था ये। चलिए ये तो हो गया हमारा एमसीक्यू पूरा कंप्लीट। एमसीक्यू आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है, आप आंसर भी मिला लीजिएगा और प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन में बढ़ते हैं, that is question number two. Two में क्या बोल रहा है, solve each of the following, आपके पास बुक सामने होना चाहिए। Solve each of the following equations for x and given give in each case your answer correct to one decimal places. Answer को हम लोग को वन डेसिमल प्लेसेस तक लाना है, यानी कि पॉइंट के बाद एक डिजिट होना चाहिए। सॉल्व करेंगे, अगर दो डिजिट तीन डिजिट आता है तो अप्रॉक्स कर देंगे, अप्रॉक्स करके निकालेंगे, राउंड फिगर कर देंगे, सिंपल सी बात है और कुछ है नहीं, ठीक है। चलिए तो आते हैं क्वेश्चन नंबर टू का one, x square minus eight x plus five, सब में अप्रोच यही लगाना है और कुछ करना है नहीं। सबसे पहले डी निकालते हैं, तो डी इज इक्वल टू कितना हो गया, b square minus four a c. तो बी का वैल्यू माइनस एट का स्क्वायर हो गया, माइनस फोर इंटू वन और इंटू सी का वैल्यू पाँच, तो सिक्सटी फोर और माइनस पाँच चौके बीस, sixty four minus twenty that is forty four. ये हो गया हमारा डी का वैल्यू। तो रूट्स जो हमारा निकलेगा x is equal to क्या निकलेगा, माइनस माइनस है that is minus b plus minus root under d, तो रूट अंडर फोर्टी फोर और बाई कितना टू ए, यानी कि two a that is two into one ही हो जाएगा क्योंकि एक्स का वैल्यू वन है। तो हमारा दो वैल्यू निकलेगा, एक अल्फा निकलेगा कितना एट और प्लस रूट अंडर फोर्टी फोर और बाई टू, और एक बीटा निकलेगा एट और minus root hundred forty four by two. अब देखिए एट हो गया प्लस रूट फोर्टी फोर का वैल्यू होता है six point six three, six point six three ये आप लोग फाइंड कर लीजिएगा बाई टू। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आठ छः चौदह और पॉइंट सिक्स थ्री और बाई टू आएगा, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली सेवन पॉइंट थ्री आएगा। उसी तरीके से यहाँ पर है एट और माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री और बाई कितना है टू है। जब इसको हम लोग घटाएंगे तो हमारा आएगा one point three seven, one point three seven और बाई टू। जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली आएगा कितना six point zero point six eight आ रहा है घट, अ, मतलब सॉल्व करने के बाद, ठीक है। चेक किए तो जीरो पॉइंट सिक्स एट आ रहा है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं जीरो पॉइंट सेवन अप्रॉक्सीमेटली में, ठीक है। तो हमारा पॉइंट के एक डिजिट तक चाहिए तो जीरो पॉइंट सेवन हो गया, एक सेवन पॉइंट थ्री आ गया और दूसरा कितना आ गया ज़ीरो पॉइंट सेवन। ये दो वैल्यू हमारा रूट्स बन गया। और वाला वैल्यू लेना है, एंड कभी नहीं लिखना है, एंड लिखोगे ऑप्शन वाला क्वेश्चन में तो पक्का गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एंड वाला में आप टिक करके चले आओगे, आपको लगेगा अरे हम तो सही बनाए थे, आंसर भी सही लाए थे, बट सिर्फ और और एंड के चक्कर में ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा टू का वन। अब आते हैं टू का टू। टू का टू में क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन है five x square plus ten x minus three. इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले डी निकाल लेते हैं। तो d is equal to कितना होगा, b square minus four a c, तो दस का स्क्वायर हो गया और माइनस फोर और इंटू फाइव और इंटू माइनस थ्री, ये हो गया, ये हो गया हमारा सौ और ये माइनस माइनस प्लस चार पच्चीस बीस दिया साठ, ये हो गया हमारा वन सिक्सटी, ठीक है। और अगर रूट वन सिक्सटी का वैल्यू भी निकाल लेते हैं, यहीं पर भी निकाल सकते हैं, आगे भी निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम लोग को root under d value put करना ही होता है, है ना। चलिए तो हम लोग रूट्स में आते हैं। तो x is equal to हमारा क्या निकलेगा, माइनस बी यानी कि minus ten plus minus root under d यानी कि वन हंड्रेड सिक्सटी और by two a, two five जा टेन हो जाएगा। तो हमारा अल्फा एक वैल्यू निकल रहा है minus ten plus root hundred one hundred sixty और बाई टेन, और एक बीटा वैल्यू निकल रहा है that is minus ten minus root hundred one hundred sixty और बाई टेन, ठीक है। अब वन हंड्रेड सिक्सटी का वैल्यू, रूट हंड्रेड वन हंड्रेड sixty का वैल्यू जो होता है ना रूट अंडर, वो होता है ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फोर। कितना होता है, रूट वन सिक्सटी का वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फोर, तो minus ten plus twelve point six four और बाई टेन यहाँ पर भी हो जाएगा, है ना, minus ten minus twelve point six four और बाई टेन, ये हो गया। अब दोनों को जब सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर आता है इसमें ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स, और इसमें आता है हमारा minus two point two six, minus two point two six. अब अप्रॉक्सीमेटली लेते हैं क्योंकि हमको डेसिमल के वन प्लेसेस तक फाइंड करना है, इसको हम लोग लिख सकते हैं approximately two zero point three round figure में, और इसको लिख सकते हैं राउंड फिगर में माइनस टू पॉइंट कितना है, सिक्स है, तो यह थ्री हो जाएगा। पाँच से ज़्यादा होता है तो हम लोग कम कर देते हैं ना राउंड फिगर में। चलिए तो टू पॉइंट थ्री हो गया, समझ में आ गया। तो एक वैल्यू आया जीरो पॉइंट थ्री और एक वैल्यू आएगा माइनस टू पॉइंट थ्री। आप आंसर मिला लीजिएगा, मेरे हिसाब से आंसर सही आएगा क्योंकि ऑलरेडी हम आंसर मिला चुके, देख चुके, कैलकुलेशंस कर चुके, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में आते हैं। टू का क्वेश्चन नंबर कंप्लीट हो गया, दो में दो ही क्वेश्चन था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, two x square minus ten x plus five है और इसको हम लोग डेसिमल के टू प्लेसेस तक लाना है, क्योंकि पॉइंट के बाद हमको दो डिजिट चाहिए होता है। तो बस फॉर्मूला कॉन्सेप्ट तो मेरा वही है। सबसे पहले हम लोग डी फाइंड करते हैं, तो d is equal to कितना, b square minus four a c. तो b का वैल्यू माइनस दस का स्क्वायर है ना, और माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू टू और सी का वैल्यू फाइव, ये हो जाएगा हंड्रेड और ये हो जाएगा चार दूना आठ पच्चीस चालीस, यानी कि अब हो गया सिक्सटी।
अब रूट सिक्सटी का वैल्यू हम लोग को पता होना चाहिए, चाहे हम लोग को निकालने आना चाहिए। रूट सिक्सटी का वैल्यू ऐसे करके निकालते हैं ना हम लोग, ऐसे ऐसे, आ, तो चार कितना बार में लगाते हैं, सात बार में, आठ से चौंसठ हो जाएगा, सात सत्ते उनचास, ये वाला वर्गमूल जो लॉन्ग डिवीजन मेथड से हम लोग फाइंड करते थे, वही चीज़ आप लोगों को करना है, ठीक है। हम्म, तो ये हो गया। अब आते हैं रूट्स में। तो रूट्स हमारा क्या निकलेगा, वैल्यू क्या निकल सकता है हमारा, दैट is minus B और प्लस माइनस, तो माइनस बी कितना हो जाएगा, माइनस माइनस टेन, फिर प्लस और माइनस रूट अंडर टी यानी कि सिक्सटी और बाई टू इंटू टू यानी कि फोर। तो हमारा अल्फा निकल के आता है टेन और प्लस रूट सिक्सटी और बाई फोर, और बीटा निकल कर आता है टेन माइनस रूट सिक्सटी और बाई फोर। ये चीज़ हो गया। अब सॉल्व करते हैं तो टेन और प्लस रूट सिक्सटी का वैल्यू होता है सेवन पॉइंट सेवन फोर और बाई यहाँ पर फोर हो जाएगा। यहाँ पर बीटा इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा ten minus seven point seven four और बाई फोर। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ten seven seventeen, seventeen point seven four by four, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा four point four three five, approx value लेकर आएंगे तो हम लोग फोर पॉइंट फोर फोर लिखेंगे। और इसमें अगर बीटा का वैल्यू लेकर आते हैं तो ये आएगा हमारा टू पॉइंट टू सिक्स और बाई फोर, इसको डिवाइड करते हैं तो हमारा आएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स फाइव और अप्रॉक्स में लेकर आते हैं तो ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स, मतलब टू डिसमल प्लेसेस तक का। तो हमारा आंसर कौन कौन सा हो गया, एक हो गया फोर पॉइंट फोर फोर और एक हो गया ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर टू, थर्ड का टू है, हाँ थर्ड का टू है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा मैनिपुलेट किया, तो हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। तो बाई वन यहाँ भी कर देते, बाई वन यहाँ भी कर देते, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और plus six x plus six होगा और प्लस थर्टीन एक्स, नीचे में तो हमारा एलसीएम ऑलरेडी एक्स है ही, इज इक्वल टू जीरो, ये एक्स उधर चला जाएगा तो बच जाएगा four x square plus thirteen x, arrange कर दे रहे हैं और plus six is equal to zero. ये हमारा आ गया इक्वेशन। अब डी का वैल्यू निकालते हैं, तो डी का वैल्यू कितना होगा, डी का वैल्यू हो जाता है हमारा b square minus four a c, तो थर्टीन का स्क्वायर माइनस फोर और इंटू फोर और into six, one sixty nine और माइनस चार चौक सोलह, सोलह गुना छः नाइन्टी सिक्स, सिक्सटीन सिक्स चार नाइन्टी सिक्स, तो हमारा आ गया वैल्यू सेवेंटी थ्री। यहीं पर हम लोग रूट सेवेंटी थ्री का वैल्यू भी निकाल लेते हैं। रूट सेवेंटी थ्री का वैल्यू आता है that is eight point five four, क्योंकि आगे हमको यूज़ करना है। रूट्स मेरा क्या निकलेगा, दो ठो रूट्स में, ठीक है, तो मेरा निकलेगा माइनस बी माइनस बी है, तो बी का वैल्यू इस इक्वेशन में देखिए, अब ऊपर वाला इक्वेशन पर ध्यान मत दीजिएगा, ये इक्वेशन है हमारा, माइनस बी है तो माइनस थर्टीन और प्लस माइनस रूट अंडर कितना? सेवेंटी थ्री है और बाई टू ए यानी कि टू फोर जा एट, ये हो गया। तो मेरा दो वैल्यू निकलेगा, अल्फा निकलेगा माइनस थर्टीन एक प्लस रूट सेवेंटी थ्री और बाई एट, और बीटा निकलेगा माइनस थर्टीन एक माइनस रूट सेवेंटी एट और बाई एट। तो हम लोग को तो वैल्यू पहले से ही लिख लिए हैं, तो माइनस थर्टीन और plus eight point five four और बाई एट, और इसका वैल्यू आ जाएगा हमारा minus thirteen minus eight point five four और बाई एट। तो minus thirteen plus eight point five four कितना हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स, ये माइनस में आएगा, आप इसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, और ये आएगा minus two point six nine. तो हमारा जो रूट्स जो होगा, जो आंसर जो होगा, ये और ये बन जाएगा, ठीक है। गुना भाग तो आप लोग कर ही सकते हो ना, ऐड करना आठ एट से डिवाइड दे देना बस, और कुछ नहीं। एक क्वेश्चन आएगा, आपको कैलकुलेशन इतना करना ही पड़ेगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड में। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, four x square minus five x minus three है। चलिए तो इसको भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। डी इज इक्वल टू कितना होगा, b square minus four a c, तो माइनस फाइव का स्क्वायर और माइनस फोर और इंटू फोर और इंटू माइनस थ्री, तो ये कितना हो गया हमारा पच्चीस और माइनस माइनस प्लस चार चौक सोलह दिया अड़तालीस, twenty five plus forty eight, twenty five plus forty eight seventy three, ठीक है। तो हमारा रूट्स जो एक्स जो आएगा, रूट्स जिसको बोल सकते हैं, कौन सा आएगा भाई, माइनस बी और plus minus root under d, root under d बोले तो सेवेंटी थ्री और बाई टू इंटू फोर यानी कि एट। तो हमारा अल्फा निकल के आएगा आ, कितना, फाइव प्लस रूट सेवेंटी थ्री और बाई एट, और एक बीटा निकल के आएगा five minus root seventy three और बाई एट, ठीक है। तो five plus root seventy three, तो रूट सेवेंटी थ्री का वैल्यू एट पॉइंट फाइव फोर और बाई एट, और यहाँ पर five minus eight point five four और by eight, five plus eight point five four तो थर्टीन पॉइंट फाइव फोर हो गया और बाई एट, और ये हो जाएगा हमारा थर्टीन, सॉरी थर्टीन नहीं घटाना है ना, तो थ्री पॉइंट फाइव फोर, हाँ थ्री पॉइंट फाइव फोर और बाई कितना हो जाएगा एट, और ये आएगा माइनस में। जब इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट सिक्स नाइन इसमें और इसमें minus zero point four four, यही आएगा वैल्यू। आप लोग को ज़रूरत कहाँ तक होता है, आप लोग को ज़रूरत यहाँ तक ही है बस, उसके बाद तो आप लोग खुद कैलकुलेट कर लोगे। चलिए आते क्वेश्चन नंबर फोर, थ्री नंबर का खत्म हो गया, थ्री नंबर में तीन क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर फोर में आते। क्वेश्चन नंबर फोर भी सेम ही चीज़ है, उसको भी हम लोग को वैसे ही सॉल्व करते जाना है। चलिए तो यहाँ निकालते हैं डी, पेन चेंज कर लेते हैं, हाँ, d is equal to b square minus four a c, तो बी स्क्वायर यानी कि माइनस बारह का स्क्वायर हो गया और minus four into three into और माइनस वन, सॉल्व करेंगे तो आएगा कितना, एक सौ चौवालीस इसका और माइनस बारह, तो एक सौ चौवालीस माइनस बारह, सॉरी प्लस बारह हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो कितना हो जाएगा is equal to one fifty सिक्स, ठीक है। तो हमारा रूट्स क्या निकलता है, अगर x देख लेते हैं रूट्स का वैल्यू, तो माइनस माइनस बारह plus minus root under one fifty six और बाई कितना, थ्री टू जा सिक्स, ये हो गया। अब हम लोग को वैल्यू निकालना है, तो अल्फा इज इक्वल टू कितना निकला, तो यहाँ हो जाएगा बारह plus root one fifty six by six और बीटा कितना निकल जाएगा, बारह minus root one fifty six और बाई सिक्स, ठीक है। तो बारह और प्लस रूट वन फिफ्टी सिक्स का वैल्यू होता है twelve point four eight nine. इसमें हम लोग को पॉइंट तीन डेसिमल प्लेसेस तक निकालना है, तो इसलिए हम लोग तीन तक लेंगे, twelve point four eight nine और बाई सिक्स, इसमें भी वही हो जाएगा twelve minus twelve point four eight nine और बाई सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा twenty four point four eight nine, add कर रहे हैं इसको, और इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आ जाएगा कितना, zero point four eight nine, वो भी माइनस में और बाई सिक्स। अब जब इसको डिवाइड करेंगे तो four point zero eight approximately two, और इसको जब डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा zero point zero eight two, ये भी अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। एक नंबर इधर उधर होता है, डजेंट मैटर, कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन नहीं है कि हाँ हमको ऑप्शन से पक्का मिलाना ही है, ठीक है। तो एक नंबर अगर मतलब एक आध डिजिट इधर उधर हो जाता है तो कोई दिक्कत इससे नहीं है, ठीक है। मिलाया जाता है अल्टीमेटली पॉइंट के एक डिजिट के बाद, पॉइंट के पहले वाला पॉइंट के ठीक बाद वाला। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का टू में आते हैं। फोर का टू है x square minus sixteen x plus six. तो सबसे पहले डी का वैल्यू निकालेंगे, b square minus four a c, तो माइनस सिक्सटीन का स्क्वायर माइनस फोर और इंटू वन और इंटू सिक्स हो जाएगा कितना, सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स और माइनस छः चौका चौबीस, ये हो जाएगा हमारा टू हंड्रेड थर्टी टू। अब आते हैं यहाँ पर रूट्स निकलेगा मेरा, कभी रूट्स देखिए, कभी रूट्स लिख दे रहे कभी एक्स लिख दे रहे, एक ही चीज़ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा माइनस बी यानी कि माइनस माइनस सिक्सटीन और plus minus root under two hundred thirty two और बाई टू ए यानी कि टू हो जाएगा, क्योंकि एक्स का वैल्यू वन है, ए का वैल्यू वन है। तो अल्फा कितना निकला मेरा सिक्सटीन प्लस और माइनस, सॉरी प्लस माइनस नहीं लिखेंगे यहाँ पर, सिर्फ plus root two hundred thirty two, two hundred thirty two का वैल्यू होता है fifteen point two three one, fifteen point two three one और बाई टू। और इधर अगर बीटा निकालते हैं तो ये हो जाएगा sixteen minus fifteen point two three one और बाई कितना टू, ठीक है। अब सॉल्व कर लो तो सोलह और पंद्रह इकतीस हो गया, इकतीस पॉइंट टू थ्री वन हो गया और बाई ये टू हो गया, और इधर जो वैल्यू आएगा वो हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स नाइन, ठीक है, और बाई टू। इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा आता है fifteen point six one five और इसको सॉल्व करते हैं तो आता है ज़ीरो पॉइंट थ्री एट फोर। यही हमारा वैल्यू हो गया, ठीक है। ये समझ में आ गया। देखिए कैलकुलेशन है इसलिए हो सकता है कि थोड़ा सा आवाज़ कम हो जाता है होगा बीच बीच में, क्योंकि बोलना थोड़ा सा देख के कैलकुलेशंस पर ध्यान देने लग जाते हैं, है ना। चलिए आते हैं फोर का थ्री में। फोर का थ्री, फोर का थ्री क्या है, two x square plus eleven x plus four. तो वही हाल है, d is equal to b square यानी कि अलेवन का स्क्वायर माइनस फोर और इंटू टू और इंटू फोर, तो एक सौ इक्कीस, इक्कीस, चार चौक सोलह, चार चौके सोलह और दो, सोलह दूना बत्तीस, ठीक है। नौ दो ग्यारह हो गया, ये हो गया हमारा। अब ग्यारह, ग्यारह में से तीन जाएगा तो आठ, एटी नाइन हो गया। अब हम लोग निकालेंगे x यानी कि रूट्स, तो x is equal to कितना आएगा हमारा total minus b plus minus, तो क्यों लिखना ये माइनस बी है तो माइनस ग्यारह कर देते हैं, सॉरी माइनस ग्यारह, फिर plus minus root under eighty nine और बाई टू ए यानी कि टू टू जा फोर, ए का वैल्यू टू है, ये हो गया। अब हम लोग अल्फा निकाल लेते हैं, तो अल्फा is equal to minus ग्यारह plus root hundred eighty nine और बाई फोर हो गया, और बीटा इज इक्वल टू कितना हो गया माइनस ग्यारह माइनस रूट हंड्रेड एटी नाइन और बाई फोर हो गया। तो माइनस ग्यारह और प्लस रूट एटी नाइन का value nine point four three three, nine point four three three और बाई फोर, और ये हो जाएगा माइनस अलेवन, ये हो जाएगा minus nine point four three three और बाई फोर। ऐड करोगे तो आएगा माइनस वन पॉइंट कितना आएगा अलेवन पॉइंट है ना, हाँ वन पॉइंट फाइव सिक्स सेवन आ जाएगा और बाई फोर, और इसमें आ जाएगा हमारा minus twenty point four three three और बाई फोर। अब जब इसको डिवाइड करोगे तो आएगा minus zero point three nine two और ये आएगा minus five point one zero nine, approximately में ही आने वाला है, ठीक है। मेन तो फार्मूला पुट करना है कि हाँ फार्मूला हम लोग कैसे लगाएंगे। समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर का थ्री भी हो गया। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में, यानी कि दैट इज फाइव, ठीक है। फाइव में क्वेश्चन हम मिला लेते हैं, that is solve the equation two x minus one by x is equal to seven, write your answer correct to two decimal places, यही क्वेश्चन। चलिए तो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। पहले इसका हम लोग इक्वेशन निकालेंगे क्योंकि ये दिया हुआ नहीं है पूरा का पूरा फॉर्मेट में, तो बाई वन कर देते हैं तो कितना हो जाएगा two x square minus one और by x is equal to seven, तो ये हो जाएगा two x square minus one is equal to seven x, तो बन गया equation two x square minus seven x minus one is equal to zero. अब हमको डी निकालना है तो डी हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, d is equal to b square minus four a c, तो बी स्क्वायर माइनस सेवन का स्क्वायर हो गया और माइनस फोर और इंटू टू और इंटू माइनस वन, ठीक है। ये हो जाएगा fourteen minus minus plus four two जा एट, तो चौदह और आठ, आठ चार बारह, ट्वेंटी टू। कुछ गलती तो नहीं कर रहे हम लोग, सॉरी सेवन टू जा फोर्टीन कर दिए, हाँ फोर्टी नाइन माइनस प्लस हो जाएगा ये फोर टू जा एट नौ आठ सत्रह फिफ्टी सेवन। अब हम लोग निकालेंगे रूट्स, तो x is equal to minus b, कौन सा इक्वेशन है हमारा, इक्वेशन अब नया वाला इक्वेशन ये है, इसमें चलना है हम लोग को। तो minus b that is minus और minus seven plus minus root under fifty seven का वैल्यू लगाएंगे और बाई कितना two a that is two two जा फोर। अब हमारा अल्फा निकलेगा, तो अल्फा आएगा हमारा सेवन सेवन प्लस कितना हो जाएगा रूट फिफ्टी सेवन और बाई फोर, और बीटा होगा seven minus root fifty seven by four. तो seven plus root fifty seven by four और seven minus root fifty seven by four. Root fifty seven का वैल्यू होता है seven point five four, seven plus seven point five four और बाई फोर, और यहाँ हो जाएगा seven minus seven point five four और बाई फोर, ये अलग वैल्यू हो गया। इसमें हो जाएगा फोर्टीन पॉइंट फाइव फोर और बाई फोर, और इसमें हो जाएगा zero point minus zero point five four और बाई फोर। जब डिवाइड करेंगे तो आएगा three point six four approximately two digit तक, और इसमें आएगा ज़ीरो पॉइंट वन फोर वो भी माइनस में। तो ये और ये हमारा वैल्यूज हो गया एक्स का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव भी कंप्लीट। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है, solve the following equations and give your answer correct to three significant figures. इसमें पॉइंट के तीन डिजिट तक जाना है, काम तो वही है ना। D is equal to निकाल लेते हैं, b square minus four a c, तो माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस फोर और इंटू फाइव और इंटू माइनस फोर, तीन तीन नौ और माइनस माइनस प्लस चार पच्चे बीस चौके अस्सी, ये हो गया एटी नाइन, हमारा एटी नाइन आ गया। तो x जो निकलेगा हमारा, यानी कि रूट्स जो निकालेंगे, तो x is equal to कितना, माइनस बी, तो माइनस माइनस थ्री और plus minus root under d का यानी कि एटी नाइन और बाई टू फाइव जा टेन। तो हमारा एक अल्फा निकलेगा, अल्फा निकलेगा हमारा होगा three plus root eighty nine और बाई टेन, और एक बीटा निकलेगा जो कि निकलेगा थ्री और माइनस रूट एटी नाइन और बाई टेन। तो अल्फा इज इक्वल टू कितना आएगा, three plus root eighty nine, root eighty nine का वैल्यू क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, रूट नम रूट एट्टी नाइन का वैल्यू होगा नाइन पॉइंट फोर थ्री थ्री, तो three plus nine point four three three और बाई टेन। अगर क्वेश्चन एग्जाम में देगा ना तो आपके पास वैल्यू दिया हुआ रहेगा उससे रिलेटेड, देखिएगा इज इक्वल टू यहाँ पर ये तो इसका हो गया, और यहाँ पर लिखेंगे three minus nine point four three three और बाई टेन। सॉल्व कर लेते हैं, नौ तीन बारह हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री थ्री और बाई टेन हो गया, और यहाँ हो जाएगा हमारा minus six point four three three और बाई टेन। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा वन पॉइंट टू फोर थ्री और इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा minus zero point six four थ्री। तो हमारा रूट्स कौन सा वैल्यू निकल गया, इतना और इतना, और वाला हमेशा लिखना है, एंड वाला नहीं लिखना, एंड आपको लगाना ही नहीं। चलिए तो इस वर्कशीट का क्वेश्चन नंबर सेवन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, ठीक है, ये सब क्वेश्चंस ना एग्जाम में आ जाता है। चलिए इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको ब्रेक करेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर में। तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, और माइनस वन का एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर वन और माइनस टू ए भी होता है, तो two into one into x यानी कि टू एक्स, यहाँ हो जाएगा माइनस थ्री एक्स, यहाँ हो जाएगा plus four is equal to zero. ये हो गया x square minus two x minus three x minus five x हो गया, और प्लस वन और plus four that is plus five also is equal to zero. अब हमारे पास इक्वेशन बन गया, ये इक्वेशन निकल गया हमारा। अब हम लोग निकालेंगे d, d is equal to b square minus four a c minus five का square minus four into one और इंटू फाइव, तो ये हो जाएगा पच्चीस और माइनस बीस यानी कि पाँच। तो हमारा x कितना निकलेगा, माइनस बी, माइनस बी बोले तो कौन सा माइनस हो जाएगा, माइनस फाइव में ये वाला b इस इक्वेशन से रिलेटेड, और plus minus root under five और by two a, two a बोले तो टू, ये हो गया। अब हम लोगों को क्या रखना है, वैल्यू पुट करना है, अल्फा और बीटा निकालना है। तो अल्फा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा फाइव और प्लस रूट फाइव और बाई टू, और बीटा इज इक्वल टू हो जाएगा five minus root five by two. तो फाइव और प्लस रूट फाइव का वैल्यू आप लोग को पता होना चाहिए, यहाँ तक तो ध्यान में होना ही चाहिए, that is two point two three six और बाई टू, और यहाँ भी हमारा वैल्यू हो जाएगा five minus two point two three six और बाई टू, ये हो जाएगा seven point two three six by two, और ये हो जाएगा हमारा फाइव है तो two point two point six four seven six four और बाई टू। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा थ्री पॉइंट सिक्स अप्रॉक्सीमेटली और ये आएगा वन पॉइंट फोर अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। हो सकता है राउंड फिगर में ना आए, राउंड फिगर में करने के बाद ये आ जाएगा। तो ये हो गया और ये हमारा वैल्यू हो गया, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन तक। अब देखिए वन से लेकर सेवन तक जब बनाए तो हम लोग को सिर्फ और सिर्फ फार्मूला यूज़ करना पड़ा डी वाला और रूट्स वाला, बाकी तो सिर्फ कैलकुलेशन था। तो आप भी क्या कीजिए ना, कैलकुलेशंस एक बार तो ज़रूर कैलकुलेशंस कीजिए ताकि आपका कैलकुलेशन भी कुछ हद तक सही हो जाए, स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। तो बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है, कमेंट्स में आपको बताना है, आप लोग बताइएगा। और पीछे वाले वीडियो में ना मैं क्वेश्चन भी आप लोग से पूछे थे तो आप लोग उसका भी जवाब दे दीजिएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। अगर कुछ एडवाइस देना है तो वो कमेंट सेक्शन में एडवाइस भी दे सकते हो, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर ही लीजिएगा, उसमें ज़्यादा खर्चा पानी तो नहीं लग रहा है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि हाँ सब्सक्राइब करने के लिए आपको पैसा पे करना पड़ रहा है, ये सब कुछ नहीं है, सब कुछ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में जिसमें हम लोग पढ़ेंगे नेचर ऑफ रूट्स, ठीक है। तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.